तो भैया एकदम क्लियर बात, जिसने animal द फिल्म देखी है ये वीडियो तुम्हारे बहुत काम आएगा। जिसने नहीं देखी यहीं पे रुक जाओ, वरना देखने लायक कुछ बचेगा नहीं। स्पॉइलर वार्निंग। जैसे पढ़ाई के बाद एग्जाम देना होता है ना, ये वीडियो भी हर उस बंदे का टेस्ट लेगा जो खुद को animal का सबसे बड़ा फैन बता रहा है। सात सवाल पूछूंगी मैं आपसे इस वीडियो में जो सीधा दरवाजा खोलते हैं animal part 2 के लिए। शिद्दत से जवाब देना कमेंट्स में, ये आपका सिर्फ एक मौका है। सवाल नंबर वन, फिल्म की शुरुआत में ये बुढ़ा वाला ranbir kapoor वाकई बलबीर सिंह का बेटा है या फिर कोई बहरूपिया? वो क्या बोलते हैं इंग्लिश में, क्लोन। पोस्ट क्रेडिट हम सब ने देखा जिसमें bobby deol का छोटा भाई अजीज the butcher का कैमियो आता है जो हूबहू रणविजय जैसी शक्ल बनाता है। अब इस बात में कोई शक तो है नहीं कि बदला लेने ये जरूर इंडिया आएगा और क्या पता जो ओल्ड एज रणबीर हमें दिखा वो रणविजय नहीं बल्कि लॉर्ड बॉबी का भाई है। क्या बोल रहे हो, ये तो हमने भी सोच लिया था, बड़ा ऑब्वियस है, इसमें नया क्या है। अगले एक मिनट में आपकी गलतफहमी दूर कर देती हूँ मैं। सवाल नंबर टू, ranbir kapoor की वो बंदर वाली कहानी जिसमें ये राजा की बेटी को छेड़ता है और मंत्री की नकली तलवार वाली थियरी फेल कर देता है। आप लोग बोलोगे बस यही तो सवाल नंबर एक का जवाब है, क्योंकि रणविजय ने अपने जीजा के सामने भी तो ये बंदर वाली कहानी का जिक्र किया था, मतलब बुढ़ा असली रणबीर है। खा गए ना धोखा, जीजा के सामने वाली बंदर की कहानी ये बुढ़े वाले रणबीर की कहानी से बिल्कुल अलग है। ध्यान से सुना होगा तो बिल्कुल याद होगा, वरना एक बार फिर से टिकट बुक करो और दोबारा सुन के आओ, होश उड़ जाएंगे तुम्हारे। इस बुढ़े वाली कहानी में बंदर राजा की बेटी को छेड़ रहा है और मंत्री उसको तलवार से मारने का प्लान तैयार कर रहा है, जिसको बंदर बड़ी होशियारी से फेल करके मंत्री को गधा साबित कर देता है। इस कहानी में बंदर दिमाग से हीरो है, स्मार्ट है, चालाक है, तारीफ हुई उसकी। लेकिन जीजा वाली कहानी में बंदर राजा की रक्षा करना चाहता है तलवार से, ठीक यही शब्द बोले थे रणविजय ने। वो अपने जीजा से नफरत करता है, उसको बंदर बोल रहा है इनडायरेक्टली, माने गधा साबित करना चाहता है। इस कहानी में बंदर दिमाग से हीरो नहीं जीरो है, उस बुढ़े वाली कहानी से एकदम उल्टा। अब ये एक ही कहानी के दो अलग-अलग वर्जन कैसे हो गए? कहीं ऐसा तो नहीं ये दो कहानी दो अलग-अलग इंसान सुना रहे हैं। एक हिंट और दूं, ये हाथ वाला साइन लैंग्वेज काफी पॉपुलर हो गया है, लेकिन ये आया कहाँ से? लॉर्ड बॉबी के मरने से पहले वाला मैसेज था ये, और ये सेम साइन वो ओल्ड एज वाला रणबीर भी करता है कहानी सुनाते वक्त। कहीं बड़े भैया को ट्रिब्यूट तो नहीं दे रहा अजीज द बुचर। सवाल नंबर तीन पे आइए। कुछ लोग पूछ रहे हैं कि animal की ending में लॉर्ड बॉबी के रोल पे फुल स्टॉप लग गया तो क्या ये बंदा पार्ट टू में आ सकता है? क्या हो अगर animal park में असली bobby deol वापस जिंदा हो जाए और मरने वाला सिर्फ एक क्लोन हो? इस थियरी के पीछे एक लॉजिक भी हो सकता है, बताऊं? अबिद माने bobby deol का ट्रांसलेटर उसको जंग से रोकने की कोशिश करता है जब रणविजय उसके घर पे अटैक करता है अपनी टीम के साथ। तो क्या ऐसा हो नहीं सकता कि प्लेन में जो बंदा अबिद के साथ बैठा था वो नकली bobby deol हो, जिसको मार के रणविजय को लगता है कि खतरा टल गया, बट असली लॉर्ड बॉबी अटैक के टाइम ही घर से निकल गया कहीं और सीक्रेट जगह पे जहां बैठकर वो दुश्मन की पावर देखना चाहता है। येस और नो? सवाल नंबर चार, जब रणविजय को जोया की असलियत पता चल गई तो उसको छोड़ क्यों दिया? पापा के लिए खतरा हो सकता था, फिर भी इतना बड़ा रिस्क क्यों लिया? कहीं ऐसा तो नहीं कि जोया अजीज के पास रणविजय के कहने पे गई है और अजीज रणविजय का नहीं बल्कि रणविजय अजीज का पीछा कर रहा है।
एक सीन में दादाजी बोलते हैं, ये फैमिली की दुश्मनी कभी खत्म नहीं होगी, तुम bobby deol को मार भी दोगे तो उसका भाई आएगा, बच्चे आएंगे, लेकिन तब तो खत्म होगी जब सामने वाली फैमिली ही खत्म हो जाए। तो क्या पता जोया अब रणविजय से प्यार तो करती है और उसके कहने पर ही अजीज को इंडिया लेकर आएगी, जहां उसको मार के रणविजय दुश्मनी खत्म करेगा। बोलो हाँ कि ना। सवाल नंबर पाँच, बॉस अगर मान लो एक मिनट के लिए कि रणविजय को किडनैप करके bobby deol and team Aziz the duplicate को दिल्ली भेज देते हैं, सिर्फ मान लो, और इधर तृप्ति वाले कैरेक्टर के पेट में उसका बच्चा भी है, बस ये सेम बात अजीज रश्मिका के सामने रिवील कर देता है, हमेशा हमेशा के लिए रणविजय के परिवार का गेम ओवर हो जाएगा। और सोचो यहीं पे अजीज तृप्ति वाले कैरेक्टर से शादी कर लेता है, तो फिर इस तरह बलबीर सिंह इंडिया का सबसे अमीर इंसान, उसका पूरा बिजनेस प्रॉपर्टी सब कुछ अजीज के बेटे को मिल जाएगा। यही तो bobby deol एंड टीम का सपना है। और यही तो सवाल नंबर छह का रास्ता भी खोल देता है। क्या लग रहा है आपको animal part 2 में सिर्फ अजीज वर्सेस रणविजय की लड़ाई दिखाई जाएगी? जी बिल्कुल नहीं, इन सब के बच्चे भी आपस में भिड़ेंगे। इधर अजीज और तृप्ति का बच्चा आएगा, उधर रणविजय का असली बेटा जो रश्मिका को उसका हक वापस दिलाएगा, उधर वरुण का बेटा जिसके पापा को उसके माँ के भाई ने मार डाला था, और bobby deol के दो दो जुड़वा बच्चे भी तो कहानी में हैं। कहीं इसीलिए तो animal part 2 का नाम animal park तो नहीं रखा गया, क्योंकि इतने सारे नए जानवर एक साथ फिल्म की कहानी में एंट्री मारने वाले हैं। सवाल नंबर सात थोड़ा फिल्मी है, मतलब ज्यादा ही सपनों वाली कहानी, लेकिन थ्योरी सुन के सच में तुमको मजा आएगा। बोलूं? अगर एक परसेंट के लिए ऐसा हो जाए कि वो गन वाले सीन के बाद सच में रणविजय मर जाता है और हॉस्पिटल में जो दोबारा जिंदा होने का नाटक कर रहा है वो कोई और ही हो, और इस बारे में कोई कुछ नहीं जानता, इवन जोया तक को कुछ नहीं पता है, सिर्फ अबरार और असरार ये दोनों भाई इस बारे में जानते थे। एक को तो पहले ही ओरिजिनल वाले रणबीर ने उड़ा दिया था और दूसरे को ये डुप्लीकेट वाला मार आया वो प्लेन के सामने। इधर बलबीर को डॉक्टर की रिपोर्ट मिली है कि बीमारी की वजह से वो पाँच छः महीने में मर जाएंगे। अगर ये रिपोर्ट असली नहीं नकली हो, जिसके पीछे इस फ्रॉड का प्लान हो तो। अब सोचो असली रणविजय दुश्मन से लड़ाई में मारा गया, अबरार असरार भी खत्म और पापा को बीमारी का डर दिखा के रिटायर कर दिया। पूरी पावर सिर्फ इस नए डुप्लीकेट वाले रणविजय के हाथों में आ जाएगी। देश का सबसे अमीर आदमी बनके ये क्या-क्या करेगा, लेकिन अजीज से बच के रहना पड़ेगा। देखो बॉस, हम लोगों ने दिमाग के घोड़े बहुत दौड़ा लिए। मजा आता है यार जब इंडिया में ऐसी फिल्म बनती है जिसकी थियोरीज डिस्कस करते हैं हम। पहले तो सिर्फ डीसी मार्वल की मूवीज के टाइम पे इतना दिमाग लगाया जाता था। Animal part 2 officially confirmed है सर, उसकी कहानी और ज्यादा डार्क एंड डिटेल में होने वाली है। खुद sandeep vanga के शब्द हैं ये। तैयार रहो, इस फिल्म में तो सिर्फ एक animal था, animal park में पूरा झुंड आने वाला है। थप्पड़ से डर नहीं लगता साहब, रणबीर वर्सेस रणबीर से लगता है। बूम। बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पर भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.